वंदे मातरम। मैं Vijay Thakre आपका स्वागत करता हूं step up academy. आज हम लोग बात करने वाले हैं class 12th के लिए चैप्टर नंबर वन, जिसका नाम है circular flow of income. ये circular flow of income हम लोग समझ चुके थे और हम लोग लास्ट लेक्चर्स में दो जो लेक्चर पढ़े हैं उसमें हम लोग ये समझ चुके थे कि भैया अगर आपको इनकम जनरेट करनी है तो आपको कोई ना कोई गुड तो बनाना पड़ेगा। और हम लोग ये समझ चुके थे कि गुड्स कितने टाइप के होते हैं। हम लोगों ने बात करी थी कंज्यूमर Goods की, कंजप्शन Goods की, capital goods की, फिर बात करी थी final goods की और intermediate goods की। तो लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने यह समझा था कि जो कंज्यूमर Goods होता है या कंजप्शन Goods होता है वो कितने टाइप का होता है on the basis of time. तो आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं capital goods क्या होता है, intermediate goods क्या होता है और final goods क्या होता है भाई। तो अपन अगर ऊपर से ही ब्रीफिंग समझ ले अगर इस टॉपिक की, तो capital goods का मतलब वो गुड्स जो दूसरे गुड्स को बनाने में हमेशा मदद करने वाले गुड्स होते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं capital goods. Final goods वो हर गुड्स होता है जो कि डायरेक्टली यूज करना है हम लोगों को, मतलब उसमें दोस्तों कुछ भी एडिटिंग नहीं करनी है, कुछ भी होशियारी नहीं देनी है और कुछ भी जोड़ना नहीं है, और उसको हम लोग डायरेक्टली क्या कर सकते हैं दोस्तों यहाँ यूज कर सकते हैं। ऐसे गुड्स को हम लोग बोलते हैं यहाँ पे final goods. हम लोग बात कर रहे हैं अब intermediate goods की, वो सारे गुड्स जो कि जनरली raw material की तरह यूज होता है उसको हम लोग बोलते हैं यहाँ पे intermediate goods. क्या बोलते हैं दोस्तों यहाँ पे? Intermediate goods. चलिए ध्यान रखिएगा मेरी बात को, इन तीनों टॉपिक के क्वेश्चन जो है बोर्ड में पूछे जाते हैं, एमसीक्यू में पूछ सकते हैं, एजर्शन और रीजन में पूछ सकते हैं, मैच द फॉलोइंग में पूछ सकते हैं, या तो आपसे वन वर्ड में भी पूछा जा सकता है, जो एक मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं उसमें भी पूछा जा सकता है। तो चलिए सफरनामा आज का शुरू करते हैं और सफरनामा में हमारा टॉपिक जो है भाई वो है आज capital goods, final goods और intermediate goods. चलिए विदाउट एनी डिले हम लोग स्विच करेंगे capital goods पे। तो भाई capital goods क्या होता होगा ध्यान से समझिएगा। तो हम लोग यहाँ पे एक एग्जाम्पल के थ्रू इसको समझने की कोशिश करते हैं। मान लेते हैं ये एक मशीन है, जेसीबी मशीन, जो कि मेनली एक्सकावेशन का काम करती है, ठीक है। अब मान लेते हैं कि अगर कोई भी आपको बिल्डिंग बनानी है तो ऐसा तो नहीं है कि यार आप ये जेसीबी मशीन ही खरीद लोगे, ऐसा तो नहीं कर रहे होगे। तो जेसीबी मशीन का यूज करवा के आप बिल्डिंग के लिए क्या करोगे भाई, होल्स करवाओगे यहां पे और यहां पे पिलर को खड़े करवा दोगे इस तरीके से, ठीक है ना भाई। तो आपने क्या करा, इस मशीन की मदद से बिल्डिंग के जो बेसिक रूट पिलर्स है उसको स्टैंड करवाया। मतलब यहां पे ये जो मशीन है आपके कंस्ट्रक्शन वर्क में हेल्प कर रही है, आपको खरीदना तो है नहीं, ठीक है। अब दूसरा, अगर इस मशीन को खरीदने की हम लोग बात करें तो ये मशीन खरीदने के बाद अपने आप में क्या हो जाएगी भैया, आपके लिए एक एसेट्स हो जाएगी, ठीक है। और एसेट्स पे हमेशा क्या चार्ज होता है भाई, डेप्रिसिएशन चार्ज होता है।
ठीक बात है। चलिए, और अगर इस मशीन को खरीदने जाएँगे तो इसकी मॉनेटरी वैल्यू भी जो है वो बहुत ज्यादा हाई होगी, तो हाई वैल्यू है इसकी। ठीक बात है ना। चलिए, तो ये हमें सब समझ में आ रहा है कि जो capital goods है वो जनरली एसेट्स होते हैं जिसपे डेप्रिसिएशन चार्ज किया जाता है और उसकी जो वैल्यू है वो भी क्या होती है दोस्तों, यहाँ पे हाई होती है, ठीक है ना। और ये किसी ना किसी चीज के प्रोडक्शन में हेल्प करती है, ठीक है ना। ये बात हम लोग को याद रखना है कि ये किसी ना किसी चीज के प्रोडक्शन में जो है हेल्प करती है। चलिए, तो अब एग्जाम में जाके ऐसे एग्जाम्पल्स तो देना पड़ेगा, मगर पहले डिफाइन भी तो करना पड़ेगा दोस्तों कि capital goods होता क्या है। तो चलिए हम लोग पहले ये समझ लेते हैं capital goods क्या होता है। तो capital goods are fixed asset. Generally capital goods को कैसे कंसीडर करते हैं हम लोग यहाँ पे, फिक्स्ड एसेट्स की तरह, जो कि जनरली मूव नहीं होती, बट कुछ कुछ एसेट्स जो है वो मूव भी हो सकती है। बट यहां कंसीडर किया गया है कि capital goods वो goods होते हैं जो कि जनरली कंसीडर किए जाते हैं as a fixed assets of the producer. Producer का मतलब होता है चीजों को बनाने वाला, manufacturer. These goods like plant and machinery. अब ये प्लांट एंड मशीनरी को मैं सीधे सीधे लैंग्वेज में बोलूं तो इसको मैं फैक्ट्रीज ही बोलूंगा भाई, ठीक है। ये प्लांट वो वाला प्लांट नहीं है दोस्तों, लगाने वाला प्लांट नहीं है, ये फैक्ट्री वाला प्लांट है जहां पे चीजों को प्रोड्यूस किया जाता है। And are repeatedly use in the process of production, और इसको बार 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 इसको प्रोडक्शन प्रोसेस में यूज किया जाएगा फॉर सेवरल ईयर्स। कितने सालों तक के तो सर ये डिसाइडेड नहीं है, जनरली लंबे ड्यूरेशन तक के हम लोग इसको यूज करेंगे, 3 years, 4 year, 5 years, and are of high value. इसकी जो वैल्यू होगी वो हाई होगी। तो भैया जनरली इसको हम लोग कंसीडर करेंगे फिक्स्ड एसेट्स की तरह, और इसकी जो वैल्यू होगी वो क्या होगी दोस्तों, यहां पे हाई वैल्यू होगी। इट इन्वॉल्व्स डेप्रिसिएशन। अब हमें पता है भाई कि डेप्रिसिएशन का मतलब होता है wear and tear of the machinery and obsolescence, out of fashion. अगर वो पुरानी हो जाए तो उसको क्या मान लिया जाता है भैया, खराब मान लिया जाता है। उसको बेच के स्क्रैप वैल्यू का पैसा लेके फिर हम लोग नई मशीनरी वहां पे खरीदेंगे, यही चीज होगी यहां पे, ठीक है ना। तो डेप्रिसिएशन लगने के दो कारण हो जाते हैं भाई। सबसे पहला होता है वियर एंड टीयर और दूसरा हो जाता है ऑब्सोलेंस, ठीक है ना। चलिए, तो ये हम लोगों को समझ में आ गया भैया, इसके दो मेन कारण होते हैं। अब यहां पे ध्यान से समझिएगा। अब यहां पे मैं अगर मान लेते हैं एग्रीकल्चर इक्विपमेंट में बात करूं, तो इस एग्रीकल्चर इक्विपमेंट में हम लोग ट्रैक्टर ले सकते हैं और ट्रैक्टर के साथ जितनी भी मशीनरी लगती है, कल्टीवेटर हो सकता है या एक्स वाई जेड कुछ भी चीजें हो सकती है, वो सारी चीजों को हम लोग यहाँ capital goods में कंसीडर करते हैं, क्योंकि ये हर साल यूज होगा, हर खेती में यूज होगा, भले ही वो आपका खरीफ क्रॉप हो या भले ही वो आपका क्या हो भाई, राबी क्रॉप सिस्टम हो, ठीक है ना। तो ये दोनों ही सीजन में आपका काम करने वाला है। सोइंग टू हार्वेस्टिंग मतलब सीड्स लगाने से लेके उसके फाइनल प्रोडक्ट निकलने तक के आपको ये हर जगह काम करेगा। इसीलिए ये बोला गया है कि इसको रिपीटेडली हम लोग बहुत सालों तक के, मतलब कि सेवरल ईयर्स तक के क्या कर सकते हैं दोस्तों, इसको यहाँ पे यूज कर सकते हैं। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो capital goods हम लोगों को समझ में आ गया, इसकी वैल्यू हाई होगी और दूसरा इस पे डेप्रिसिएशन चार्ज हो सकता है। बट एग्जाम में क्या क्वेश्चन पूछा जाने वाला है, अब हम लोग उस पर डिस्कशन करते हैं। All machines are not capital goods, जितनी भी मशीन्स है उन सबको capital goods नहीं माना जा सकता। ऐसा क्यों? तो भैया कुछ मशीनरी जो है हम अपने घर में भी यूज करते हैं, हम अपने लिए पर्सनली यूज करते हैं, तो उसका कमर्शियल यूज तो नहीं हुआ। जब कमर्शियल यूज नहीं हुआ तो उससे आपको इनकम जनरेट तो नहीं होगी, मगर आपकी नीड्स जो है यहाँ पे फुलफिल होगी। तो यहाँ कहा गया है कि सभी मशीन जो है वो capital goods हो, ऐसा जरूरी बिल्कुल भी नहीं है। चलिए हम लोग इसके एक्सप्लेनेशन पे बात करते हैं भाई, ऐसा क्यों होता है, क्योंकि ये क्वेश्चन है भाई आपके एग्जाम का। चलिए, capital goods are only those durable goods. अब यहां पे एक वर्ड आ गया भैया ड्यूरेबल goods. अब ये ड्यूरेबल goods का मतलब क्या होता है? वो सारे गुड्स जो तीन या तीन साल से ज्यादा हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं, उसको हम लोग ड्यूरेबल goods बोलते हैं। तो जो capital goods है वो जनरली कहलाता है durable goods, which are used as producer goods. अब यहां पे ये जो ड्यूरेबल goods है, capital goods है, उसको मान लिया गया यहां पे producer goods, not as consumer good. Consumer good नहीं माना गया है इसको, प्रोड्यूसर गुड माना गया है, मतलब चीजों को बनाने के लिए इस्तेमाल होगा, इसका कंजप्शन जो है वो नहीं होगा। Sewing machine with a tailoring shop is a fixed assets for a tailor. अब यहां पे एग्जांपल लेते हैं भैया, जो टेलर जो मशीन से क्या करता है, कपड़े सीलता है, भैया कपड़े सील रहा है, ये अच्छी बात है, तो इस जगह पे ये जो स्विंग मशीन है इसके लिए फिक्स्ड एसेट्स है, but it is a capital good. क्या नाम देंगे हम लोग इसको? Capital good. बट क्या कहानी है, the same machine with a consumer household is not a capital good. वही मशीन अगर घर में कोई इस्तेमाल कर रहा है तो उसको मैं कंसीडर नहीं करूंगा capital गुड में, it is treated as the consumer good. इसीलिए कहा गया कि सारी मशीनें जो भी है उसको हम लोग यहां पे capital goods नहीं मान सकते। हम लोग पर्सनल यूज में लेंगे तो उसको क्या मानेंगे दोस्तों, यहाँ पे कंज्यूमर Goods मानेंगे, capital goods नहीं मानेंगे। तो यहाँ पे एग्जाम में ये क्वेश्चन आने वाला है, तो इसको बहुत ध्यान से समझ लीजिए और समझने के बाद ही इसको एक बार लिख के प्रैक्टिस जरूर करिए। सेकेंड कंडीशन पे मैं आता हूं, all capital goods are producer goods. जितने भी capital goods है वो प्रोड्यूसर Goods होते हैं, बिल्कुल सही बात है। क्यों? क्योंकि किसी ना किसी चीज का वो प्रोडक्शन तो करते हैं। But all producer goods are not capital goods. तो ये वाइस वर्सा हो गया भैया, कॉन्ट्राडिक्टरी हो गए ये वर्ड्स तो, कि capital good producer goods होते हैं, बट सभी प्रोड्यूसर Goods जो है वो capital goods नहीं होते हैं। क्यों नहीं होते हैं भाई? अब हम लोग इस पे आते हैं। तो जो भी प्रोड्यूसर Goods होते हैं are all those goods which are used in the process of production. तो जितने भी प्रोड्यूसर Goods होते हैं वो प्रोसेस ऑफ प्रोडक्शन में क्या होते हैं भाई, यूज होते हैं। Like raw material wood as to make the furniture. तो ये बोल रहा है कि जितने भी प्रोड्यूसर Goods होते हैं उसमें जनरली raw material का इस्तेमाल होता है, जैसे कि कोई फर्नीचर बनाने के लिए वुड का इस्तेमाल किया जाए। तो इसीलिए यहां कहा गया कि जितने भी capital goods है वो प्रोड्यूसर Goods हो सकते हैं, मगर प्रोड्यूसर Goods जो है वो capital goods नहीं हो सकते। यार सारे Goods की बात हो रही है भाई, एक्सेप्शन नहीं हो रहा, सारे Goods की बात हो रही है, ठीक है ना। चलिए अब हम लोग बात करते हैं भैया final goods की। तो ये final goods क्या होता है? वो सारे Goods जो हम लोग इजी लैंग्वेज में समझते हैं रेडी टू यूज हो। रेडी टू यूज का मतलब पहले इस्तेमाल करे फिर विश्वास करे, वो वाली स्थिति है भैया। शर्ट बनी हुई है, टी शर्ट बनी हुई है, पहनी और चले गए भैया पार्टी वार्टी में मस्त करने, ठीक है ना। तो इस तरीके से वो सारे Goods जो कि रेडी टू यूज हो, मतलब सीधे आपको इसको इस्तेमाल करना है, वो सारे Goods को हम लोग बोलते हैं यहाँ पे final goods. दूसरी क्या क्वालिटी है इसकी? तो भाई साहब क्वालिटी ये है कि ये जो प्रोडक्शन बाउंड्री है, ये प्रोडक्शन बाउंड्री को क्या कर चुका है भाई, वो क्रॉस कर चुका है। मतलब क्या हुआ सर ये इसका? तो इसका मतलब ये हुआ दोस्तों कि अब इसमें कोई भी आप छेड़छाड़ नहीं कर सकते, कोई भी एडिटिंग नहीं कर सकते, कोई भी अमेंडमेंट नहीं कर सकते, और कोई भी इजी लैंग्वेज में बोलूं तो कोई भी चेंज नहीं कर सकते, मॉडिफिकेशन भी नहीं कर सकते भाई, है ना। चलिए तो ये सब मुझे याद रखना है एग्जाम में कि वो सारे Goods जिनमें ये सब चीजें नहीं हो सकती है उन्हीं को मैं क्या मानूंगा यहाँ पे final goods कंसीडर करूंगा। तो ये हम लोगों ने समझ लिया कि टॉपिक क्या है भाई, एग्जाम में जाएंगे और लिखेंगे क्या, तो उसके लिए भी हमारे पास स्टेटमेंट है बहुत शानदार, ठीक है।
These are those goods which have crossed the boundary line of production. एक ऐसे goods की कैटेगरी जो बाउंड्री लाइन ऑफ प्रोडक्शन को क्रॉस कर चुके हैं, मतलब प्रोडक्शन लाइन की जो बाउंड्री थी उसको क्रॉस करके आगे चले गए हैं, ठीक है। Okay, ready for use by the final users, consumer and producer. इसको यूज करने वाला कंज्यूमर भी हो सकता है और प्रोड्यूसर भी हो सकता है। For example final consumer goods are bread. अगर बात करें हम लोग ब्रेड की, तो ब्रेड अपने आप में क्या है, कंज्यूमर गुड है। And butter and final producer goods are tractor and harvester. तो यहां पे ट्रैक्टर और हार्वेस्टर को हम लोग प्रोड्यूसर गुड्स की कैटेगरी में ले लेते हैं और ब्रेड और बटर को हम लोग कंज्यूमर गुड्स की कैटेगरी में ले लेते हैं। बट दोनों का ही इस्तेमाल कहीं ना कहीं प्रोडक्शन प्रोसेस के लिए हो रहा है, बट इनके किसी भी कैटेगरी में चेंज नहीं किया जा रहा है दोस्तों। That's why it is considered as final goods. क्या मान लूं मैं इसको दोस्तों, यहां पे final goods मान लेता हूं। क्या मान लेता हूं, final goods मान लेता हूं ना, ठीक है। चलिए अब यहां पे एक कंडीशन बहुत इंपॉर्टेंट है, एक्सपेंडिचर ऑन final goods. जो भी आपने खर्चा किया है final goods पे, consumption expenditure plus investment expenditure का कंपोजिशन होता है, मतलब सम टोटल होता है। कंजप्शन एक्सपेंडिचर मतलब आपकी बेसिक नेसेसिटीज ऑफ लाइफ के लिए आप जो भी खर्चा करते हैं that is known as consumption expenditure, plus investment expenditure का मतलब ये हुआ कि जहां आपको पैसा लगाने में फायदा मिल रहा है और इन फ्यूचर प्रॉफिट आप गेन करेंगे, उन दोनों का जो खर्चा हुआ है उन दोनों को मिला के बोलते हैं एक्सपेंडिचर ऑन final goods. तो हमें एक फॉर्मूला याद रखना है, expenditure on final goods is equals to consumption goods या consumption expenditure plus investment expenditure. Okay, तो यहां से हम लोगों ने बात करी भैया final goods की कैटेगरी की, और यहां पे एक और चीज समझ में आ जाती है कि भैया final goods ही हमेशा नेशनल इनकम के कैलकुलेशन में लिया जाता है या एस्टिमेशन में लिया जाता है। Intermediate goods को आप यहां पे कंसीडर दोस्तों बिल्कुल भी नहीं कर सकते। ये बात मेरी समझ में आ रही है ना दोस्तों आपको? चलिए, तो बोलता है only final goods are included in the estimation of GDP, मतलब कि जीडीपी के एस्टिमेशन में आपको सिर्फ और सिर्फ क्या लेना है भाई, final goods को ही लेना है। सर एक क्वेश्चन और आ गया दिमाग में, अरे भाई पूछो भाई जीडीपी क्या होता है? तो जीडीपी का मतलब होता है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। इसमें हम लोग ये कह सकते हैं हमारे देश के अंदर जितनी भी चीजें बन रही है वो goods एंड सर्विसेज हो सकती है, जो बनाने वाले हमारे देश के लोग होंगे एक फाइनेंशियल ईयर के अंदर, उसको बोलेंगे हम लोग यहां पे जीडीपी। मतलब it refers to the production of goods and services by the resident of the country in an accounting year is known as gross domestic product. तो ये भाई हमें यहां पे कहानी क्लियर हो गई कि final goods को ही जीडीपी के कैलकुलेशन में यहां कंसीडर किया जाएगा, अदरवाइज दूसरी चीजों को कंसीडर यहां पे नहीं किया जाएगा, ठीक है ना। तो इसके साथ हमारे final goods की कहानी जो है समाप्त होती है और हम लोग आगे आ जाते हैं भैया नेक्स्ट और बहुत इंपॉर्टेंट goods पे, जिसको हम लोग बोलते हैं intermediate goods. Intermediate goods is also considered as raw material.
तो किसी भी चीज को बनाने के लिए हमें प्राइमरी सेक्टर का सबसे बड़ा फैक्टर जिसको हम लोग बोलते हैं raw material, वो तो जरूरी है। बिना raw material के तो कोई भी चीजें बनाई नहीं जा सकती ना, इसीलिए हम लोगों को intermediate goods को समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। Intermediate goods are those goods which have yet not cross the boundary line of production, मतलब कि अभी भी उन पे कुछ ना कुछ चीजें चेंजेस में अभी भी अप्लाई की जा रही है, मतलब उसमें अभी भी वैल्यू एडिशन चल रहा है चीजों का। तो वैल्यू एडिशन होने के कारण ही कहा जाता है भाई इसको intermediate goods, मतलब इसने अभी भी बाउंड्री लाइन ऑफ प्रोडक्शन को क्रॉस दोस्तों नहीं किया है। Value is still to be added to these goods. मैंने कहा ना कि अभी इसमें बहुत सारी चीजें ऐड होना बाकी है। जैसे अगर ब्रेड खरीद ली और मुझे सैंडविच खाना है तो उसमें बहुत सारी प्रोसेस अभी बाकी है भाई। अब जैसे जैसे प्रोसेस जुड़ते जाएगी वैसे वैसे इसका कॉस्ट भी जो है कंटिन्यूअसली इंक्रीज होता चला जाएगा, ठीक है ना। Which are not yet ready for use by their final users, और अभी भी इसको फाइनल यूजर जो है यूज यहां पे नहीं कर सकते। इसके अलावा क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों यहां पे, ये कि अगर मान लेते हैं intermediate goods साल भर के अंदर, मतलब एक साल के अंदर यूज नहीं होता है, तो उसको हम लोग नेक्स्ट ईयर जो है final goods में कंसीडर करेंगे, उसको कभी भी हम लोग intermediate goods यहां पे कंसीडर नहीं करेंगे, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि ऐसा माना जाता है कि इस साल में इसकी अकाउंटिंग तो हो चुकी है, नेक्स्ट ईयर जाएंगे तो डबल अकाउंटिंग हो जाएगी, डबल काउंटिंग हो जाएगी, इसीलिए हम लोग इसको क्या करते हैं भाई, इग्नोर करते हैं यहाँ पे। तो इस तरीके से हमें जो intermediate goods है उसकी कहानी जो है वो थोड़ी बहुत समझ में आई है, ठीक है। हम लोग और एक लैंग्वेज में समझने की कोशिश करते हैं intermediate goods को और कैसे समझा जा सकता है। In other words, intermediate goods are those goods which are purchased by one firm from the other firm. मतलब एक goods के लिए वो अपने आप में फिनिश goods होगा, मगर दूसरे फर्म के लिए वो क्या हो जाएगा, एक raw material हो जाएगा। जैसे फॉर एग्जांपल ब्रेड बेचने वाला जो दुकान में बैठा उसके लिए ब्रेड फाइनल गुड है, बट वही सैंडविच बनाने वाले के लिए वही सेम ब्रेड जो है वो क्या है यहाँ पे raw material या intermediate goods है। तो यहाँ फर्म टू फर्म कनेक्शन होगा, एक फर्म का दूसरे फर्म से क्या होगा दोस्तों, कनेक्शन होगा। ओके, या तो एज अ raw material या तो एज goods फॉर रीसेल, मतलब इसको रीसेल किया जा सकता है बार बार यहाँ पे। ओके, तो ये हमारी इजी लैंग्वेज में एक और मीनिंग हमें समझ में आया है यहाँ पे। जैसे हम लोग एक एग्जांपल और ले लेंगे यहाँ पे, wood purchase by carpenter from the timber merchant for making chairs. अब ये यहाँ पे जो वुड परचेज कर रहा है कौन भाई, कारपेंटर। तो कारपेंटर के लिए ये raw material है, बट ये टिम्बर मर्चेंट जो है इसके लिए दोस्तों यहाँ पे क्या है, ये final goods है। क्या है दोस्तों यहाँ पे ये इसके लिए final goods है। ओके, चलिए अब हम लोग समझते हैं expenditure on intermediate goods by the producer during an accounting year is called intermediate consumption. साल भर के अंदर उसको जो भी प्रोसेस करके आपने raw material बनाया उसको कहा जाता है यहां पे intermediate कंजप्शन, और मैं बोल सकता हूं intermediate कॉस्ट। मतलब raw material को भी परफेक्ट बनाने के लिए जो खर्चा किया जाता है उसको कहा जाता है intermediate कंजप्शन, या तो कहा जाता है intermediate कॉस्ट। ओके, तो ये बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं हमारे पास जिससे हम लोग समझ सकते हैं कि intermediate कॉस्ट या intermediate कंजप्शन क्या होती है। तो आप देखिए लगभग जो चीजें सेम सेम दिखती है उसमें कुछ ना कुछ अंतर होता है। उस अंतर के लिए हम लोगों को पढ़ना पड़ता है डिफरेंस बिटवीन, जो बहुत ज्यादा जरूरी है। एग्जाम में ये क्वेश्चन हमेशा आता है, what is the difference between the final goods and the intermediate goods, क्योंकि कॉमन पॉइंट है सारे के सारे दोस्तों इसमें, तो इसीलिए हमें एग्जाम में ये प्रिपेयर करना होता है। तो हम क्या करेंगे, कुछ बेसिक रूट्स पॉइंट उठा लेंगे जिससे हम लोग डिफरेंस बिटवीन जो है वो क्लियर कर सकते हैं। ओके, चलिए तो सीरियल नंबर वन पे मैं आता हूं। Intermediate goods क्या होते हैं? These goods remain within the boundary line of production and are not ready for use by their final user. मतलब कि ये जो goods है ये लाइन ऑफ बाउंड्री जो है या बाउंड्री लाइन जो है इसके अंदर रहेगा। मतलब अगर मान लेते हैं कि भैया क्रिकेटर ने बहुत तेजी से शॉट मारा और बंदे ने क्या करा, जंप लेके वो बॉल को इधर पुश कर दिया, मतलब वो तो उधर नहीं गया था। अब जब उधर नहीं गया, बाउंड्री क्रॉस नहीं करी, मतलब कि उसको जितने रन वो भागेगा उतने ही मिलेंगे। उसी तरीके से यहां पे भी ये बाउंड्री लाइन ऑफ प्रोडक्शन के अंदर है, मतलब इसमें अभी भी बहुत सारे चेंजेस होने की पॉसिबिलिटी है। Final goods की मैं बात करता हूं, these goods are outside the boundary line of production and are ready for use by their final user. मतलब इसमें चेंज की पॉसिबिलिटी नहीं है। क्यों नहीं है भाई सर? क्यों? क्योंकि ये final goods है और जितने चेंजेस पॉसिबल थे वो इतने चेंजेस यहां पे ऑलरेडी कर चुके हैं। तो इस तरीके से हमें समझ में आया पहला डिफरेंस बिटवीन final goods और intermediate goods का। दूसरे डिफरेंस की हम लोग बात करते हैं, these goods may be used as raw material for the production of other goods during the accounting year. ये दूसरे goods को बनाने के लिए अपने आप को raw material मान लेता है, मतलब सपोर्टिव कैरेक्टर का काम करता है भाई, दूसरे का सपोर्ट करता है final goods बनने के लिए। These goods are not used as raw material. यहां पे ये raw material कंसीडर किया जा रहा है और यहां पे ये नॉट लिख दिया गया है, मतलब कि ये raw material की तरह कंसीडर नहीं किया जाएगा क्योंकि ये final goods है। Production of other goods during the accounting year, तो एक साल के अंदर जो goods दूसरे goods को बनाने में मदद ना करे उसको हम लोग बोलेंगे यहां पे final goods. तो ये हमारा सेकंड डिफरेंस बिटवीन क्लियर हुआ दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं, पार्ट नंबर थ्री पे आते हैं। क्या डिफरेंस है? These goods may be resold, मतलब इसको मार्केट में बार बार खरीदा बेचा जा सकता है, रीसेल किया जा सकता है by the firm for the profit during the accounting year. और ये खरीदने बेचने का कार्यक्रम क्यों शुरुआत किया भैया आपने? इसीलिए क्योंकि फायदा हो सके ज्यादा से ज्यादा लोगों का। ओके, These goods are not resold, ये final goods को रीसोल्ड नहीं किया जा सकता, रीसेल नहीं किया जा सकता by the firm for profit during the year, ठीक है। तो इसको बार बार सेल नहीं किया जा सकता, ये एक ही बार सेल किया जा सकता है। Value is yet to be added to these goods, इसमें अभी भी वैल्यू एडेड होना बाकी है, बट इसमें बोलता है कि इसमें कोई वैल्यू एडेड होना बाकी नहीं है, क्योंकि ये पूरी प्रोसेस को क्रॉस करके ही आज यहाँ पे मार्केट में बैठा हुआ है कि आओ भैया मुझे खरीद लो और मेरा इस्तेमाल कर लो, यूज कर लो, है ना, ठीक है। तो इस तरीके से हमें जो डिफरेंस बिटवीन है ये समझ में आ रहे हैं चार पॉइंट में। Expenditure on these goods is called intermediate consumption और Intermediate कॉस्ट। जो खर्चा करा जाएगा Intermediate goods या raw material को raw material बनाने के लिए, तो इसको कहा जाएगा Intermediate कंजप्शन या Intermediate कॉस्ट। बट ये final goods में हम लोग बात करें तो final goods पे जो भी एक्सपेंडिचर करते हो उसको बोलते हैं हम लोग consumption expenditure plus investment expenditure, जो कि हमारा टोटल Final एक्सपेंडिचर को शो करता है। तो इस तरीके से हमारे पास पांच डिफरेंस बिटवीन आए, किसके भाई, Intermediate goods के और final goods के। तो दोस्तों मेरी बात बिल्कुल अच्छे से ध्यान से सुनिए, ये क्वेश्चन एग्जाम में टीचर देती ही देती है, बोर्ड में भी पूछा जाता है। भाई मेरी बात को ना एकदम याद रख लो, एकदम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आप लोगों के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, है ना, ठीक है ना। तो इस तरीके से हमारा final goods, consumption goods, consumer goods और Intermediate goods, जो हम लोग लास्ट टॉपिक कर रहे थे उसमें हम लोगों ने कंजप्शन गुड्स, कंज्यूमर गुड्स पढ़ लिया, और अब हम लोगों ने यहाँ पे capital goods, final goods और Intermediate goods समझ लिया। कंडीशन जो भी थी वो सारी हम लोगों ने दोस्तों यहाँ पे क्लियर कर ली। तो ऐसे ही शानदार और जानदार वीडियोस के लिए बने रहिए मेरे साथ। करना है पड़ेगा एक छोटा सा काम, इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले, तो करें ये तुरंत आप। Thanks for watching.